हाई गाईज वेलकम बैक टो मैं चानल दे ग्लाम अप कुईंग तो आज मैं आप सब के साथ शेयर करने वाली हूँ डियाई वैर उप्टन जिसकी हेल्प से आप अपनी स्किन को वाइटन ब्राइटन बना सकते हैं ग्लोइंग बना सकते हैं और यंग बना सकते हैं अगर आपकी शादी होने वाली है तो आप कम से कम एक महिने पहले इस उप्टन को ज़रू ट्राइ करना शुरू कर दीजिए इससे आपकी स्किन बाइटन ब्राइटन होगी और शादी वाले दिन आपका जो चेहरा है वह चमकदार होगा गोरा होगा और आप सबसे ज़्याद इसली मिल जाएंगे इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको ज़रत होगी ग्रैम फ्लोर की यानी बेसन बेसन के बाद हमें चाहिए होगा राइस फिलार यानी चावल का आटा सुगे चावल का आटा हमारे स्किन को वाइटन ब्राइटन करेगा और ग्लोइंग बनाएगा चावल का आटे के बाद हमें चाहिए होगा चंदन पाउडर सो अगर आपकी स्किन में एक्ने पिंपल्स की प्राब्लम है दाग धबो की प्राब्लम है तो चंदन पाउडर और सारी प्राब्लम को दूर करेगा उसकी बाद हमें चाहिए टर्मरिक पाउडर सो उप्टन बन और लास्ट इंग्रेंट मैसमें यूज करूंगी रॉ मिल्क यानि कच्छा दूद अब बात करते हैं कि आप हमें डियाइव उप्टन को किस तरीके से बनाना है इसको बनाने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है आपको एक क्लीन बोल लेना है जिसमें आप कम से कम एक से देड़ चमच बेसन एड़ के लिजे यानि ग्राम फ्लोर अगर आपकी स्किन में आपकी पिंपल्स की प्रॉब्लम है पिग्मेंटेशन है दाग धबे हैं तो यह सारी प्रॉब्लम तूर होगी उसके बाद मैसमें एड़ करूंगी एक चमच चावल काटा उसकी बाद मैसम करूंगी एक चमच चंदन पाउडर और आधा चमच आट करूंगी कॉफी पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि सारी चीजे एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाएं तो अगर इस करवच उद्ध भी आने ही वाला है तो आप कम से कम एक मेहने पहले इसे भी ट्राइक करना शुरू कर दीजे करवचात वाले जिन आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोइंग नजर आएंगी और आप सबसे ज़्यादा आपका जो चेहरा है वो निक्रावा नजर आएगा उसकी बाद मैस में एक चुथाई चमच टामरिक पाउडर एट करूंगी यानि हल्दी आपकी शादी होने वाले या फिक करवा चाहते हैं आप इसे रेगॉलर बेसिस पर भी यूज कर सकते हैं अगर आपकी शादी नहीं भी होने बाली है तो यह उप्तन आप यह ज्यादा नैच्रार एंफेक्टिव है मैंने इसमें जितने भी इंग्रेंश यूज्स की हैं वो अब बात करते हैं किस तरीके से यूज करना है इसको यूज करने से पहले आपको अपना फेस अच्छे से वाश कर लेना है ताकि आपके स्किन से सारी डर्स्ट डर्ट रिमूव हो जाए और उसके बाद आप इसे ब्रश की हैं अपने हेंज की हल्प से आपने पूरे फेस पर अपलाय करोगे लिजिए चोटेश यह डियाव आपके बाड़ आपके फेस और पूरी बॉडी के लिए है। अपनी नेक पर भी अपने अपने हैंस पर भी आपने मार्केट पर कोई परोड़क्स नहीं होते से अपनी सकिन को निखारने के लिए सो वह साथिन का ही चोटन जादान कर दिती है 9 b कोई भी हाम नहीं होगा इससे और हमारे शकिन वाइटण ब्हाइटण insect इस तरीके से आपको अपने पूरे फेस पर इसे अप्लाई कर लेना है और उसके बाद आप चाहते हैं कि आप इसे अपने लेक्स पर अपने हैंस पर भी अप्लाई कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर अपने हैंस पर भी इस अच्छे से अप्लाई कर लूँगी तो गैस यह उप्टन बहुत ही जदा नैच्रल है अगर आपको इसके 100% रिजल्ट चाहिए और आपकी शादी होने वाली है तो कम से कम एक महिने पहले आप इसे ट्राय करना शुरू कर दीजे तो गैस इसको अपलाय करने के बाद आपको कम से कम तीन से चार मिर तक अच्छे से अपनी फेस की अपने हैंस की मसाज करनी है देखिए इस तरीके से आप अपने पूरे फेस की हैंस की मसाज कर लीजे तीन से चार मिर तक आपको अपने फेस की मसाज करनी है अच्छे से मसाज करने के बाद आपको इसे कम से कम 15-20 मिनिट के लिए ऐसे ही सूखनी के लिए छोड़ देना है इसे सूखनी के लिए छोड़ दिया है और उसकी बाद आपको अपना फेस अच्छे से वाश कर लिया है और आप देख सकते हैं कि इसके पहले ही यूज से मेरी स्किन कितनी जदा क्लियर नजर आ रही है कितनी जदा शाइन नजर आ रही है आप इस दियावय उप्टन को ज़रू ट्राइ कीजे अगर आपको इसके बेस्ट रिजल्स चाहिए तो कम से कम अगर आपकी शादी होने वाली है तो एक मेने पहले आप इसे ट्राइ करना शुरू कर दीजे और करवा चौद भी आने वाला है तो इस उप्टन को आप ज़र काम नहीं पोचाएंगे और मार्किट का महंगे महंगे फेशल कराने की बजाए आप इस नैच्रल उप्टन को ट्राइ कीजे और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको इस उप्टन के कितने जादा बेनेफिट्स मिले आज के लिए सिर्फ इतना ही मैं में लोंगी आ पसंद आई हो तो उसे लाइक करें और प्लीज मेरे चाना को जरूर सब्सक्राइब करें बबाए टेक कियर